लबनान का हिजबुल्ला गाजा युद्ध के बीच इसराइल को ऐसे ऐसे जटके दे रहा है जिसकी वज़ा से उत्री बॉर्डर पर इसराइली फौज की कमर तूटती जा रही है पहले तो सेनिकों की जान का नुकसान वहीं दूसरी तरफ नुकसान सेन्ने उपकर्णों और हत्यारों का जिनकी कीमत अर्बोड डॉलर में है इसराइली सेना को हिजबुला के साथ अगोशित जंग लड़ना सबसे ज्यादा महगा पड़ रहा है और तो और हिजबुला अब इसराइल के कई सम्वेदन शील सेन्ने ठिकानों की जानकारी तक ले चुका है जिसकी वज़ा से इसराइल के भीतर सेन्ने ठिकानों, हतियार कार खानों और फैक्ट्रियों जैसे एहम टार्गेट अब हिजबुला के निशाने पर है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने 11 अगस्त 2014 को इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई बड़े हमले किये हैं हिजबुला का कहना है कि उसने IDF के कई ठिकानों पर गोला बारूद बरसाया है हिजबुला ने अपने एक बयान में कहा कि उसने सुभा करीब 7 बच कर 30 मिनट पर अलमर्ज मिलिटरी साइट पर गोली बारी की है इसके बाद करीब 9 बच कर 15 मिनट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अल राहिब मिलिटरी साइट पर जमा हो रहे इसराइली सैनिकों के उपर हमला कर दिया और इसके बाद बिरकत रिशा मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने IDF के जमावडे पर सीधे रॉकेट दागे हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले के ठीक बाद मिताद बैरिक्स पर इसराइली सैनिकों के एक और जमावडे पर अटेक कर दिया और इसके तकरीबन 5 मिनट बाद ही हिजबुला के लड़ाकों ने अल मलीकिया मिलिटरी साइट पर एक बड़ा ड्रोन अटेक किया है और इसी सैनिक पर शाम को करीब 4 बच कर 22 मिनट पर कई रोकेट भी फायर किये गए और इस हमले के बाद हिजबुला ने एक बार फिर से अल मलीकिया सैनिक पर फरस्ट परसंड वियू ड्रोन फायर कर दिया और शाम होते होते करीब साथ बच कर बीस मिनट पर हिजबुला ने इसराइल लिबनान सीमा पर बसे आलजिर्दा मीटिंग पॉइंट पर एक और हमला किया यहाँ पर भी इसराइली सेने के खटा हो रहे थे आपको बता दे कि इन हमलों से पहले इसराइली सेना ने हिजबुला को बहुत बड़ा जटका दिया था दरसल आईडियफ ने अपने हवाई हमलों में तीन बड़े लड़ाकों को मार गिराया था आईडियफ ने लिबनान के बलिदा कब्जे में हिजबुल्ला के लड़ा के मुहमद हानी हैदर को धेर कर दिया था इसके बाद हदाता कस्बे के अली समीर हिजाजी को भी आईडियफ ने मार गिराया था और इसके बात लिबनान के बेतलिएफ कस्बे के हुसेन गद्बान की भी इसराइली सेना ने Хत्या कर दी आपको बता दे कि इसराइली सेना ने अल-ताइबे और मारूब कस्बे और यातेर के बाहरी अलाकों पर बंबारी की थी जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है और इस हमले को लेकर लिबनान की न्यू जजनसी अलमयादीन का कहना है कि इस हमले में पांच इसराइली मूल के लोग घायल हुए है